नमस्कार जी सत्गुरु डेरी फारम में आपका स्वागत है आज हम आपके लिए एक खास वीडियो लेके आए हैं कि आज हमारा नौ गायो का लोट गुजरात में जा रहा है खास बात इसमें ये है कि पिछले दस सालों से हमारे से जो कस्टमर जुड़े हुए थे वो पहले गंगा नगर से सारी गाय खरीदते थे इस बार उनकी एक अलग तरह की डिमांड थी कि हमने मंडी से टोब ब्रीड की गाय खरीदनी है तो ये जो आपकी सक्रीन पे सारी गाय दिखाई जा रही है ये हमने गंगा नगर से तकरीबन 180 किलो मिटर दूर मंडी डब वाली जो पंजाब में है वहाँ से एक से बढ़कर एक एच एफ टोब ब्रीड की गाय इनको खरीद के दी है जो कि दो दान्द, चार दान्द और कुछ इन में से फर्स्ट लैक्टेशन में ब्याने वाली है बच्छडियां टोब ब्रीड की ये आप देख रहे हो आपकी सक्रीन पे ये लगबग 24 लिटर से लेकर के 35 प्लस लिटर तक्रीबन एक दिन की डूद शम्ता वाली सारी ये गाय है और 66,000 से लेकर के 91,000 तक की इनकी कीमत है सारी की सारी गाय आपकी स्क्रीन में दिखाई जा रही है अभी एक एक करके गाय भी आपको दिखाई जाएगी और मालिक से भी मुलाकात करवाई जाएगी जो अपने पिछले 10 सालों से गाय हमारे से लेके जा रहे हैं और उनका हमारे बारे में कैसा एक्सपीरियंस रहा ये गाय करीद के ये सब जानकारी आपको इस वीडियो में दी जाएगी आप वीडियो को अन तक जरूर देखें नमस्कार जी मेरा नम परम जी सिंग काड़ा भाई सत्गुर डेरी भारम से और गाम उननी से अपको तसीर शीरी करनपूर जिला गंगानगर राजिस्तान से जैसे कि आपको रोजी अपनी वीडियो आ रही है और आज मेरे पास भाई साव जी रजा ली जी आविद भाई ये पिछले 10 साल से मेरे सबास आ रहे है और अच्छी आय ले कर जा रहे हैं लगातार गंगानगर से आज इनके मन में था कि आपने चलो मंडी जाके आते हैं डबबली मंडी जो अपने से एकपने से एक सो एकलो मिटुन है और वहासे माल देख के बाचे पाइय तो अपने ले लेंगे और ऐसे इनका मानस बढ़ गया और इदर आती इन्हों ने आज 9 गया जो आपको स्क्रीन पे दिखाई है यह इन्होंने 9 गया ली है और आपको जैसे आपको पता चल गया होगा कितनी अच्छी गया है और बहुत बढ़ी गया इनमें से 15-15 लीटर स्प तो गंगानर से आके ले लेंगे और इनको जो थोड़ा इन में मन में था वही उसी रेट में इंदर से काई मिल गई और मैं इसके बाद में द्रजाली से पुछना चाहता कि जो आपने गाई लिए यह आपको बिलकुल बाजी रेट में मिलिया और जैसे की बहुत अच्छी मि है जो हमको चाहिए ब्रीड वाली वैसी हमको इधर से मिलती गई है तो हम आज सोच लिया कि एक बार मंदी जाके आए तो बात में हमने यह सब गाए एच अप मंदी से खड़ी गाए तब और ब्रीड वाले और मिल्क मिल्क ऑफ ओ हाइल 15 लिडफ बर्डे का मिल्क है अब इसक बार मिल्क मिल्क ऑफ और जैसा कि डग्साब ने बताया कि थोड़ी ब्रीड वाले लेनी ती वैसे इनके मन गाया लेकिन यह जो इनकी गाये है बहुत बाजी रेट में मिली है और वड़ीया क्मल्टी की जैसे आपने देखा दोधा भी है उस में से सब मतलब जवान है वह स और आगे के लिए मतलब हमारी जे मंडी में बहुत कम आते हैं क्योंकि गंगारण में प्रोपर गाए बहुत मिल जाती है और आज पहली गाड़ी मतलब इस सीजन की पहली गाड़ी थी जो हमने यहां मंडी मतलब डबबाली मंडी जो हमारी 180 किलमेटर दूर है वहां से ली है और हमारा शौक भी पूरा हो गया मंडी में और बिल्कुल बड़िया गाए मिली और आगे के लिए कोई भी हम कहना चाहते हैं कि जो मानस मतलब प्रोपर गंगारण में गाए बहुत बड़िया मिलती है अगर किसी का मन हो की डबबली लेनी है तो भी हम दिला देते हैं यह ह इस चाहरे हैं और आज भी हमने इनके लिए वैसे ही उतनी मेनद करके इनको गाइ दिलाई है एक एक गाइ बहुत बड़िया दिलाई है आपकी स्क्रीन में एक एक करके गाइ चला के दिखाई जाएगी और यह जो गाए आप देख रहे हैं यह गाए लगवख 40 लितर के करी दूद देने की शमता है इस गाय में और ये गाय हमने इनको बिलकुल वाजिब रेट में 91,000 में दिलाई है जैसा कि आपको भी पता है कि मंडी में इतनी तेजी के पाफजूद भी बहुत मेनत करके घूंके इनको ये गाय हमने दिलाई है इसलिए ये हमारे साथ पिछले 10 साल से जुड़े हुए हैं और आगे भी अच्छी अच्छी गाय लेके जा रहे हैं बुरे के करके आपको गाय चला के दिखाए जाएगी करके दिलाई हैं झाल करके दिलाई हैं झाल करके दिलाई हैं झाल करके दिलाई हैं झाल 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 इसी के साथ साथ ही जो भी हमारे डेरीफारम से गाई लेके जाते हैं ये आपकी स्क्रीन में दिखाया जा रहा है कि उनका प्रोपर तरीके से लोडिंग करने से पहले हर एक पशूक की अच्छे से देख़वाल की जाती है ये आप देखी रहे हो जो ये गाए हमारे से लेके जा रहे हैं ये डॉक्टर खुद, इन गायों के ओननर खुद एक डॉक्टर हैं इसलिए ये हमारी डेरी फारम की तथ तरफ से हर एक गाए को अच्छे से प्रोपर उनका चैकड़ किया जा रहा है चड़ाने से पहले उनको केलशियम, फास, फॉरस वगेरा इंजेक्शन दिये जा रहे हैं ताकि ये रास्ते में गाड़ी में इनको कोई दिक्कत नाए, ठकावट नाए और जल्दी जहां ये जाए जल्दी दूद पे आए और इनको कोई ठकावट जहां कोई कमजोरी कुछ ऐसा नाए इसी के साथ साथ हर एक गायो को केलशियम जल पिलाके ही लोड की जाती है गाड़ी के नीचे प्रोप पर मिट्टी डालके ताकि जो गाई लेके जा रहे हैं उनको कोई दिक्कत नाए ये आप देख सकते हो इनमें गाड़ी में पूरी 9 की 9 गाई परके अच्छे से प्रोप पर उसको कवर किया गया है नीचे मिट्टी डाली गई है और गाई के साथ पूरे कागज डोकुमेंट जो लीगल होते हैं रास्ते में जो भी चेक अप होता है हमारी डेरी फारम के तरफ से जो दिये जाते हैं